हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम लोग देखने वाले हैं शब्द और उनके अर्थ जो लोअर पीसेस एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा पूछा गया, साथ ही वीडियो के एग्ज़ाम में भी आया हुआ है। तो वनडे एग्ज़ाम्स के लिए ये क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। आज के जो फैक्ट हैं, ध्यान से देखिएगा शब्द और अर्थ, जिसमें आपका पहला शब्द है सत्यवादी। पहला जो शब्द है वो है सत्यवादी, जिसका मतलब है आपका सत्य बोलने वाला। दूसरा है परोपकारी। परोपकारी का मतलब होता है भलाई करने वाला। तीसरा है कृतज्ञ। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है कि कृतज्ञ किसे कहते हैं। तो यहाँ पे होगा किए गए उपकार को मानने वाला। अगर कोई किए गए उपकार को मानता है तो वो कृतज्ञ कहलाता है। दूसरा देखिए कृतघ्न, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो किए गए उपकार को ना माने उसे कहते हैं कृतघ्न। तो कृतज्ञ और कृतघ्न याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट जो शब्द है वो है आपका अपमान। अपमान आप सभी को पता है कि जब आपके मान को भंग कर दिया जाए, जब आपकी बेइज्जती की जाए या जब आपका तिरस्कार किया जाए, तब इसे कहते हैं अपमान। और आपका नेक्स्ट है निकृष्ट। निकृष्ट का मतलब होता है जो नीच हो, जिसको अधम भी कहते हैं, नीच कहिए या अधम कहिए। अवनी मतलब आपका धरती होता है और इसी का मतलब पृथ्वी भी होता है। मृगांक बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, पर्यायवाची में भी आता है और देखिए शब्दार्थ में भी पूछा गया है, चंद्रमा है। नीलकंठ, जिसका कंठ नीले रंग का है और आप सभी को पता है कि वो शिव हैं। और ये आपके आता है जो समास हम पढ़ते हैं तो उसमें भी आपका कर्मधारय समास आता है, बहुव्रीहि समास आता है, उसमें इस तरह से पूछा जाता है कि नीलकंठ क्या है। तो देखिए ये आपका कर्मधारय समास है, जिसका कंठ नीले रंग का है वो है नीलकंठ। नेक्स्ट है संवेदना। संवेदना मतलब क्या होता है? संवेदना का मतलब होता है किसी दूसरे की वेदना यानी कि तकलीफ में सहभागी बनना, इसी को कहते हैं संवेदना। स्वानुभूति शब्द का अर्थ क्या होता है? अपना अनुभव, जो आपने खुद अनुभूति किया है, जो आपने खुद अनुभव किया है, उसे कहते हैं स्वानुभूति। नेक्स्ट देखिए अविवेक। अविवेक मतलब होता है विवेक रहित, जिसके पास समझदारी ना हो, जिसके पास विवेक ना हो, उसे कहते हैं विवेक रहित और ना समझ। हस्तांतरण बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, हस्तांतरण का मतलब क्या होता है? तो दूसरे के हाथ में देना, दूसरे के हाथ में देना हस्तांतरण होता है। एक होता स्थानांतरण, यानी कि एक स्थान से दूसरी जगह भेज देना स्थानांतरण होता है। नेक्स्ट देखिए अंत्याक्षरी। अंत्याक्षरी आपका शुद्ध वर्तनी भी पूछता है, तो ध्यान दीजिएगा। अंत्याक्षरी का मतलब होता है किसी पद के अंतिम अक्षर से नया पद आरंभ करने का खेल, यानी कि जब आप अंताक्षरी खेलते हैं तो जिस शब्द से आप गाने को समाप्त करते हैं उसी शब्द से आपके जो विपक्षी पार्टी होती है उसको शुरू करना होता है। यही है आपका अंत्याक्षरी। इसमें दिया ही है कि जो अंत का अक्षर होगा उसी के हिसाब से आपको आरंभ करना है। कनक आप सभी को पता है, इसका मतलब धतूरा भी होता है, इसका मतलब सोना भी होता है, तो याद रखिएगा कनक सोना धतूरा होता है। सरस मतलब क्या होता है? रस से युक्त, यानी कि सा रस, यानी कि जिसमें रस हो, जो रस से युक्त हो, जो रस से भरा हो, उसे कहते हैं सरस। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आता है कि अजात शत्रु का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है जिसका कोई शत्रु ना हो, जिसका कोई शत्रु हो ही ना, जन्म ही ना लिया हो, उसे कहते हैं अजात शत्रु। नेक्स्ट देखिए दिगंबर। दिगंबर का मतलब होता है कि जो नंगा हो, जो नग्न हो, जो वस्त्रहीन हो, दिशाएं ही जिसका वस्त्र हो, उसे कहते हैं दिगंबर। दिक धन अंबर, दिगंबर। परोक्ष आप सभी को पता है, जो आंखों के सामने हो उसे कहते हैं परोक्ष, और जो आंखों के सामने नहीं होता उसे हम कहते हैं अपरोक्ष या अप्रत्यक्ष। वैध किसे कहते हैं? वैध मतलब जो कानूनी दृष्टि से मान्य हो उसे कहते हैं वैध, और जो कानूनी दृष्टि से मान्य ना हो उसे हम कहते हैं अवैध। नेक्स्ट देखिए जिजीविषा, ये क्वेश्चन भी आता है कि इसका एक तो वर्तनी में आएगा, दूसरा इसका मतलब क्या होता है। जिजीविषा जो शब्द है इसका अर्थ क्या होता है, बहुत महत्वपूर्ण है, तो याद रखिएगा जीने की चाह, जीने की इच्छा को कहते हैं जिजीविषा। आतिथेय, आतिथेय का क्या मतलब होता है? अतिथि का सत्कार करने वाला को कहते हैं आतिथेय, और अतिथि मतलब होता है जिसके आने की कोई तिथि ना हो उसे कहते हैं अतिथि, और अतिथेय मतलब कि जो अतिथि का सत्कार करने वाला हो। नेक्स्ट देखिए असन। असन का मतलब होता है भोजन, याद रखिएगा असन शब्द एग्जाम में पूछा गया है, असन का मतलब होता है भोजन। अंतःपुर बहुत ज़्यादा पूछा जाता है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में। अंतःपुर का मतलब है घर या महल का वह भीतरी भाग जिसमें स्त्रियां रहती हैं, इसे कहते हैं अंतःपुर। जो राजा होते थे उनका अंतःपुर हुआ करता था जिसमें उनकी बहुत सारी रानियां रहा करती थीं। आग्नेय, आग्नेय का मतलब है कि अग्नि से संबंधी, जिसका संबंध अग्नि से हो उसे कहते हैं आग्नेय। नेक्स्ट नेक्स्ट देख लीजिए अलंकेश या अलकेश। अलकेश का मतलब क्या है? इंद्र। अलकेश का मतलब है इंद्र, याद रखिएगा ये शब्द एग्जाम में पूछा गया है कि अलकेश का अर्थ क्या होता है, तो होता है इंद्र। नेक्स्ट देखिए हंस सुता। हंस सुता आपका ये समानार्थी भी है और इसका मीनिंग भी है, तो हंस सुता यमुना को कहते हैं, याद रखिएगा यमुना को ही हंस सुता कहते हैं। आशीर्वाद का मतलब क्या होता है? आशीर्वाद का मतलब होता आशीर्वचन, ऐसे वचन जिसमें आशीर्वाद की भावना हो। इसके अलावा आशीष भी होता है, मंगल कामना होता है, मंगल कामना भी होता है, तो याद रखिएगा मंगल कामना होता है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है व्यावहारिक।
ये भी देखिए वर्तनी भी आपकी शुद्ध हो जाएगी। व्यावहारिक का मतलब होता है जो व्यवहार योग्य हो, जो व्यवहार में लाने योग्य हो, व्यवहार योग्य हो, उसे कहते हैं व्यावहारिक। नेक्स्ट देखिए बलिष्ठ। बलिष्ठ का मतलब क्या है? सर्वाधिक शक्तिशाली को कहा जाता है बलिष्ठ। अच्युत, इस शब्द का मतलब क्या होता है? अच्युत का मतलब होता है कि जो स्थिर रहे, जो अपनी चीज़ों से ना च्युत हो, ना अलग हो, ना हटे, ना मतलब जो है विचलित हो, उसे कहते हैं अच्युत, जिसका मतलब होता है अटल या स्थिर होता है। अटल कहिए या स्थिर कहिए। दावाग्नि, दावाग्नि भी पूछा जाता है कि दावाग्नि का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है दावानल। दावानल का मतलब क्या हो गया? जंगल में लगने वाली आग। जंगल में लगने वाली आग को दावाग्नि भी कहते हैं और दावानल भी कहते हैं। तो दावाग्नि पूछे या दावानल पूछे, जंगल में लगने वाली आग है। नेक्स्ट देखिए बड़वानल, ये सारे शब्द पूछे गए हैं एग्जाम में। बड़वानल का मतलब होता है समुद्र में लगने वाली आग, जो आग समुद्र में लगे उसे कहते हैं बड़वानल। नेक्स्ट देखिए जठराग्नि। जठराग्नि का मतलब होता है कि पेट में लगने वाली आग को कहते हैं जठराग्नि, जो कि जठर रस आपके पेट के मतलब जो है चीज़ों को पचाता है, इसलिए इसका नाम है जठराग्नि। विषाद, विषाद का मतलब है दुख, अवसाद, उदासी। दुख कहिए, अवसाद कहिए, उदासी कहिए, ये सारे विषाद के ही मतलब होते हैं। नेक्स्ट आपका शब्द है सीमांत और इसका अर्थ है हद, यानी कि आप कहते नहीं अपनी हद में रहिए, यानी कि आप अपनी सीमा के बाहर नहीं जा सकते। हद कहिए, सीमा कहिए, सीमावर्ती स्थान कहिए, सभी का मतलब होता है सीमांत। रूपसी का मतलब क्या होता है? रूपसी मतलब होता है रूपवती स्त्री, रूपवती स्त्री। आस्तिक का मतलब देखिए, आप सभी लोगों मोस्टली जानते हैं कि जो भगवान को मानता है वो आस्तिक, जो नहीं मानता है वो नास्तिक, लेकिन ये सत्य नहीं है। आस्तिक का मतलब होता है जो वेदों में विश्वास करता हो वो आस्तिक, जो वेदों में विश्वास नहीं करता वो होता है नास्तिक। सील शब्द का मतलब क्या होता है? सील शब्द का मतलब होता है नैतिक आचरण और व्यवहार। नैतिक आचरण और व्यवहार को कहते हैं सील। अंशु का मतलब क्या होता है? अंशु मतलब होता है किरण और अंशु मतलब वस्त्र भी होता है। अंशु मतलब किरण भी होता है और अंशु मतलब वस्त्र भी होता है। नेक्स्ट देखिए हरितिमा। हरितिमा शब्द का मतलब क्या होता है? हरितिमा शब्द का मतलब होता है हरापन या हरियाली। हरापन कहिए या हरियाली कहिए, ये हरितिमा शब्द का अर्थ है। नेक्स्ट है आपके सामने आसन। आपको पहले भी बता चुकी हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार आयोग के द्वारा पूछा गया है। आसन मतलब होता है भोजन। याद रखिएगा जो हम आसन पे बैठ करके अन्न को ग्रहण करते हैं वही क्या हो गया, आसन।
अजिर, देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अजिर मतलब होता है आंगन, शरीर, वायु, इंद्रिय, विषय, ये सभी क्या है? अजिर। और अजर मतलब होता है जो कभी बूढ़ा ही ना हो, जिसे कभी बुढ़ापा आए ना ही, उसे कहते हैं अजर अमर। और अजिर, आंगन, शरीर, वायु, इंद्रिय, विषय, ये सभी हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। कुलिस मतलब क्या होता है? कुलिस मतलब होता है वज्र, कुलिस मतलब होता है हीरा, कुलिस का अर्थ होता है कुठार। तो याद रखिएगा कुलिस के अर्थ है ये। नेक्स्ट है आपका श्लाघ्य। श्लाघ्य मतलब क्या है? श्लाघनीय या प्रशंसनीय, इसी को कहते हैं श्लाघ्य। श्लाघ्य का मतलब होता है कि आपका प्रशंसनीय, जिस जो प्रशंसा करने योग्य हो उस उसी को कहते हैं प्रशंसनीय। परिणय, परिणय का मतलब होता है विवाह या आप शादी भी कहते हैं, तो विवाह हो या शादी हो, ये किसका अर्थ है? परिणय का ही अर्थ है। रम्य का अर्थ क्या होता है? रम्य का अर्थ होता है रमणीय। रमणीय का मतलब आप सभी को पता है, जो जो चीज़ें आपको रम जाएं, जो चीज़ें आपको अच्छी लग जाएं, उसी को कहते हैं रमणीय। सविता आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। सविता सूर्य को कहते हैं और सूर्य को ही आदित्य भी कहते हैं। जो सुबह सुबह सूर्य निकलता है और चुभने वाली रोशनी जब नहीं रहती है, जो प्रकाश है वो बहुत अच्छा लगता है, वो उसे कहते हैं सविता। और इसी सविता को ही समर्पित है गायत्री मंत्र, जिसको लिखा है विश्वामित्र ने। और ये आपके ऋग्वेद के कौन से मंडल में है, आप सभी लोग बताइएगा। ये सारी बातें याद रखेंगे बच्चा लोग, ये सारे शब्द हैं और उनका अर्थ है जो आयोग के द्वारा पूछी जाती हैं। अगर आप लोग इसे एक दो बार देख लेंगे ध्यान से तो निश्चित तौर पे एग्जाम में गलतियां नहीं होंगी और आपका शब्दार्थ बिल्कुल क्लियर रहेगा। और इससे आपकी बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी, वर्तनी भी सही होगा, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन भी होगा और साथ ही आपका शब्दार्थ तो बिल्कुल सही ही होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे ऐसे ही किसी शानदार टॉपिक के साथ। Thank you.